मनुझा ने बोला जमाने थाकूर का कुई कुऊना ठागूर का Зबया, तो यहीं कवीता है ना तो जमीन थाकूर के पास जमाने भचाई नहीं हो, तो लालू यदि हो लेली यह लिये मैश है, तो फेहले बाड़ी सवाल थे से दिमाग हटका बिहार की जो रोज जो पुलगिरा वह जो ये लड़ती पठना में जो कांड हुआ चो बच्ची के साथ वह यह जो तमाम मुद्दे बन रहा है उसके वास मनिस कस्या पांच पुलिस वाले को सस्पेंड कर देना यह सारे जो जिन्वीन मुद्दे हैं यह जो उसको दबाने के लिए लालु यादो बुलाते हैं और रात को कान फूंक देते हैं कि अब इसमें जाती का जहर भो ताकि इन मुद्दों से दिमाग हटके जाती पहीर है असानी बात यह कि जाती जनगड़ना हो गया लेकिन जाती पे लोग टूट नहीं रहा है समस्याओं तो जो नितीस कुमार को सुना रहे है, जो भीहार में बदलाव आ रहा है, उससे घबडाए हुए है, उसको कैसे फिर से वापस लाए जाए, इसीलिए इन लोगों को लगाया गाया गा मैं, यह कभी बिहार की मूल समस्या के लिए पर उति उजाती के नाम के लड़ाते रहो और लालु यादो इनको हड़ी फेकते रहे और या उसको चाटते रहे इसके अलावा इनकी कोई पहचा नहीं पाद कुल लग रहा है कोई इतना सीरियस लेगा मनुझ जा को लेकि लोग कहते वो प्रोफेसर उनके पास बहुत नॉलेज है वो जो भी बोलते सोच समझ सिर्फ जहर बांटता है दिल्ली में कभी को कोई मजदूर पिट गया हो कभी मनुझ जा को देखी है हर्याना में अभी अभी एक ठेकेदार ने मजदूरों के साथ मजदूरों का पैसा नहीं दिया कभी मनुझ जा को खड़ा ओते हो गए देखा है तामिल लादू की घटना होई तो कभी मनुझ जा कड़ा हुआ था ये बाहल है और हल किसका लालु याद्व का खेत किसका लालु याद्व का औ और जाती का जहर बोके और फिर दो हजार चोबिस का फंसल काटा जाएगा और बिहार के गरीबों के बच्चे धका काएंगे उसी जहर को परोस दिया जाएगा फंसल काट लिया जाएगा और फिर आपका बच्चा तमिलाडू जाएगा और लात खाएगा और महरस्ता जाएग बिहार से पूरा दुनिया चला है पूरा देश चला है मगद से हमको ऐसा नेता चाहिए और वो जो जो नेता में एया गुण दिखाई देता हो उसी के साथ खड़ा हुई है देखिए राज्य सभा में सांसद मनोज ज्जा के बयान पर बिहार में राजनीतिक बवाल देखने को मिल रहा है लोग आरोभ प्रत्यारोप लगा रहे हैं और मनोज ज्जा का कुछ लोग समर्थन कर रहे हैं तो कुछ लोग विरोध में उतर गए हैं इस वक्त हमारे साथ सुधीर पांड़े जी मौझूद है इसी पर खुलकर इंसे बात करेंगे क्या बोलेंगे मनुझ ज्जा के बयान पर कर ऊज्जा करें तो जासे क्या हुआ है कवी अद रहरे अफ किस शर्टपर बोल रहे है कि पुलिए तब कर देना चाहिए तब क्या बोले थे कि यह तो मुहाबरा है अब यही मुहाबरा है जो दिली इनुवस्टी का है और लालु यादों कह रहे हैं बहुत पढ़ा लिखा है तो ऐसे बढ़ा लिखा है लोग मेरे जूते के बराबर अब जो यह कह रहा हो कि सनातन धर्म खतम कर दीजिए और उसको अगर कोई कह रहा हो कि यह मुहाबरा है तो फिर उपर उसको टोपी तो बनाएंगी ने वह तो जूता ही रहेगा थाकषपर अपने अंदर की थाकुर को मार देना चाहिए इस बात का ताथ पर यह क्या निकलता है उनोंने क्या कहना चाहिए वह पर क्यूं नहीं पर भहस रही थी तो उन्हों ठाकषपर की कभिता क्यूं पढ़ी सवाल यह है thing है अननो Все गा देल si Canon का है हम तोड़े का रहा है कि नोकरी के बतले जमीन में जमीन तो ठाकुर का ले लिए लालो यादो मुकदमा हुआ है तो जस्वी जादों पे उनकी बहनों पे उनके परिवार पे यह हम नहीं का रही है तो जमीन को क्या लिए लालो यादो जमीन ठीक गरीबों का तो ठाकुर तो लेकिन जमीन ठाकुर का कुणा ठाकुर का के फंसल ठाकुर का यहीं ने बोले हैं तो यही कभीता है ना तो जमीन ठाकुरों के पास जमीन बचा ही नहीं हो तो लालु यादो ले लिए मेरा सवाल ये है कि मनोज जा ने क्यों सिर्फ ठाकूर को टारगेट किया और अन्य समुदायक के बारे में क्यों बात नहीं की ठाकूर तो देखिए मनोज दरसल बिहार में जातिवाद चलता रहना यही तो दुकान है लालु यादो और अबडी देवी जो राजनीती की है मंचों से कहते थे अरे पंडी जी हमारे घर आए तो पंडी जी ने पतरा में देखा तो कहा कि तुम भेंश चराओगे देखो आज मैं हेलिकाप्टर हूँ यह मुख्यमंत्री कभी बिहार के बिकास और बिहार के रोजगार और बिहार की फैक्टरी की बात कभी लालु यादो को करते हुए देखा आपने मैं 50 सल का रिकारड उठा दूँगा लालु की राजनीत जिस दिन पैदा हुई उस दिन से उठाऊँगा और आज तक लेक्वे तक आउँगा सिर्फ जाती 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 इसलिपाहर कभी लालु यादो राजनीत की है कि यह बहल है और हल किसका लालु यादो का खेत किसका ल उसी जहर को परोस्त दिया जाएगा, फंसल काट लिया जाएगा, और फिर आपका बच्चा तमिल लाडू जाएगा, और लात खाएगा, और महरास्टा जाएगा, दिल्ली आएगा, और लात खाएगा, और फिर बिहारी सब इसी तरह से गाली होगा, इसलिए कि बिहार के नेत सबचोर होता है असली मुद्धे से दिमाग हटका बिहार की जो रोज जो पूलगिरा वह जो यह लड़ती पटना में जो कांड हुआ जो बच्ची के साथ वह यह जो तमाम मुद्धे बनना उसके पास मनीश कस्या पांच पूलिस वाले को सस्पेंड कर देना यह सारे जो जिन माग हटके जाती जाती पही रहे और लड़ते रहें यह सब और हम अपनी जहर की मसल काटते रहें और सत्ता का मलाई खाते रहें जहर क्या फैल पाएगा बिहार में अब क्योंकि युवा तो इतना नादान है नहीं अभी समझदार हो रहे हैं युवाएं फिर हाल तो क्या चचा बतिया क्या मिला बिहार को अगर आज भी सबसे पिछड़ा राज के रूप में अस्थापित है बिहार तो यह यह दोस्त किसके मातिर पे लगा है जनता यह समझना चाहती है कि आर जीडी के कुछ लोग मनोज्जा को सपोर्ट कर रहे हैं कुछ लोग बिरोध कर कुछ लोग कर रहे हैं कौन क्या जग बोले ना तो ले ऊनंड मोहन कर वो तो पॉलिटिकल स्टेंट है उत पहले ठाकरूं को एक जगह इक एकठ़ा करेंगे और लास्ट में ले जाके आर जीडी के साथ चिपका देंगे मनोज्जा पंडितों को एकत़्ा करेंगे और लास् जालू यादव दहड़ी फेंगे और फिर जोई सेमानली जे कि घर पर जब भोजो ओज होता है ना तो नहीं उत पतल भावा फेंग दिया जाता है तो साम को कुतवा सब नहीं लड़ता है तो कुछ फेंग देगा जैसे मानलो विधाय के टिकट, MP का टिकट, अचाहे, MLC का ट सब की पोस्ट पता है, हाँ सब पोस्ट पता है, तो अब मनुझ जा को क्या बिलकुल सत वही, वह पतल रालू यादव, पतल है, जूटन फेक दिया जाता है, वह चाटता है, आपकी बात को लग रहा है, कोई इतना सीरियस लेगा मनुझ जा को लेकि लोग कहते वह प्रोफ देखा है, तो अब मनुझ जा को लादव अधितना होता है, मुंबई भटने गठी कभी मनुझ जा को खड़ा हुआ था, यह जितने दोगला है, यह जो आपस में लड़ रहा है, यह कभी बिहार की मूल समस्या के लिए कभी खड़ा नहीं होते है, हमेशा खड़ा होंगे ल बखार कर रहे हैं और बयान दे रहे हैं फंसल कटेगा ये असली कारण है देखो जाती से बाहर सोचो ओट मत जब एक दम सवाल करोगे कि भाईया हम जाती पर नहीं अपने बच्छों का भविस बिहार फस्ट बिहारी फस्ट और बिहार की समस्याओं के लिए जो लड़ता होगा उसके साथ खड़े रहेंगे जिस दि जान जाएंगे इनकी दुखान बंद हो जाएगी और इनकी दुखान बंद करने की जरूरत है इसलिए कि हमको चाहिए बिहार एक नंबर भारत में गोरो साली इतिहासरा है बिहार से पूरा दुनिया चला है पूरा देश चला है मगध से हमको ऐसा नेता चाहिए और ओ जो यह गुण दिखाई देता हो उसी के साथ खड़ा हो यह बड़ी पिछड़े-पिछड़े की बात करते हैं ते जस्वी आदा हो छो सीट दी छो सेट मिला था उनको एमले के आधार पर राजसभा चुनने का कितना चुने तीन ठो फरवर्ड चुने पंद्रह मंत्री में से दोस मंत्री यादवे हैं कहां गया इनका बेकवर्ड प्रेम तो यह समझो यह मुर्ख बनाके और आपना रोटी सेखना है इनको इनके चले जाओ उसमें संगठन में उसमें भी क्योल यादव अरे भाई पंद्रह मंत्री में दो तो इनको बेटवे हैं तेजस्वी और तेजप्रताब और एक चंद सेखरें हैं गिन लो दस के दस उसी वह ही है तुम कहां गए तुमको सिर्फ चट्री बिछाना और पिछे-पिछे जिंदाबाद लगाना इसलिए हो आप सोचो यही करवाएंगे और यही करवाना चाहते हैं इनके माध्यम से मनोज्जा जैसे लोगों को ले जाएंगे और जहर बुआएंगे और आपका बच्चा धकाखाएगा